हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का RAJASTHAN ACADEMY पर। मैं परवीन सिंह आप सभी लोगों के साथ में इस वीडियो के अंदर बात करने वाला हूं lab Assistant यानी प्रयोगशाला सहायक के सिलेबस में जो फिजिक्स के टॉपिक दे रखा है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स यानी कि स्थिर वैद्युतिकी, उसी के ऊपर। और स्थिर वैद्युतिकी के अंदर हम बात कर चुके थे दोस्तों कूलम का नियम क्या कहता है, उसके बाद में हमने बात करी थी कूलम नियम से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस के ऊपर। उसके बाद हम बात कर रहे थे गॉस लॉ की और गॉस लॉ के कुछ इंपॉर्टेंट जो एप्लीकेशंस है उनके बारे में। तो हमने लास्ट क्लास में गॉस लॉ के कुछ इंपॉर्टेंट एप्लीकेशंस कर लिए थे और जो बचे हुए हैं उनको आज अवर कर लेंगे, उसके बाद में हमारा जो है ये टॉपिक कंप्लीट हो जाएगा। तो गॉस लॉ के जो अनुप्रयोग है उसमें सबसे पहला हमारा कौन सा अनुप्रयोग हमने पढ़ा था, तो वो पढ़ा था अनंत रेखीय आवेश के कारण अगर हमें जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पूछी जाए तो वो कितनी होती है, तो वो होती है lambda upon two pi r epsilon naught. और जो आपका है I am lambda, वो लैम्डा क्या होता है, लीनियर चार्ज डेंसिटी यानी रेखीय आवेश घनत्व, और उसकी वैल्यू होती है कुल आवेश बटे उस तार की लंबाई। ठीक है, इसके दो ग्राफ बनते हैं, ई वर्सेस are और ई वर्सेस लैम्डा। तो ई वर्सेस are जो है वो आपका इस टाइप से क्या बन जाएगा, हाइपर, हाइपरबोला टाइप का बनेगा, और ई वर्सेस लैम्डा आप बनाएंगे तो एक स्ट्रेट लाइन आपको मिल जाएगी। फिर हमने बनाया था अपरिमित रूप से एक जो है आपके पास में आवेशित अचालक परत है यानी नॉन कंडक्टिंग एक शीट है, और वो कैसी है, इनफाइनाइटली फैली हुई है, तो उसकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, sigma upon two epsilon naught. ठीक है, सिग्मा क्या था, तो था सरफेस चार्ज डेंसिटी यानी कि जो आपका क्षेत्रफल है उसके लिए जो चार्ज घनत्व यानी प्रत्येक छोटे से इकाई क्षेत्रफल में कितना आपका आवेश है उसी को हम कहते हैं क्या दोस्तों, उसी को कहते हैं सिग्मा। और वो कैसे निकलता है, तो टोटल चार्ज कितना है उसका डिवाइड कर दो आप उसके एरिया से। ठीक है, इसके भी दो ग्राफ बनते हैं, ई वर्सेस are और ई वर्सेस सिग्मा। फिर हमारा था समरूप आवेशित अपरिमित चालक पट्टिका, जो पीछे थी वो क्या थी, नॉन चालक, अचालक, नॉन कंडक्टिंग। अब ये जो है चालक है यानी कि आप ये कह सकते हैं कंडक्टिंग प्लेट है, तो उसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, sigma upon epsilon naught. Sigma वही है, ग्राफ भी उसी टाइप के बनते हैं। फिर हमने बात करी समरूप आवेशित आपका गोलीय कोश है उसकी वजह से विद्युत क्षेत्र कितना होता है। अब गोलीय कोश के कारण अगर हम विद्युत क्षेत्र की बात करें तो आपको पता है कि कोई भी बिंदु जो है गोलीय कोश के या तो अंदर होगा या गोलीय कोश के ऊपर होगा या फिर गोलीय कोश के बाहर होगा। अगर गोलीय कोश के अंदर है तो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा कितना, जीरो। अगर उसके ऊपर आ जाए तो इलेक्ट्रिक फील्ड होता है सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन not. और अगर इलेक्ट्रिक फील्ड आपसे पूछा जाए उसके बाहर स्थित बिंदु के लिए, तो उसके बाहर जो स्थित बिंदु होता है उसके लिए इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, सिग्मा रेडियस का स्क्वायर यानी आर स्क्वायर अपॉन में epsilon naught small r square. और स्मॉल are का मतलब है कि वो बिंदु कितनी दूरी पर है उस गोलीय कोश के केंद्र से। ठीक है, चलिए फिर हमने इसके लिए भी जो है दोस्तों आपके सामने ग्राफ बना करके समझा दिया था कि ये ग्राफ आपको याद रखना है। और देखिए जब आपका रेडियस के अंदर अंदर यानी कि जब बिंदु अंदर है तब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, फिर क्या हो जाता है एकदम से इलेक्ट्रिक फील्ड आ जाता है क्या, सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट, और उसके बाद में जो है वो कंटिन्यूअसली जो है डिक्रीज होता जाएगा जैसे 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 आपके आर की वैल्यू बढ़ती जाएगी। समझ में आ गई बात, ठीक है। चलिए तो अब हम बात करते हैं नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है समरूप आवेशित अचालक गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, यानी electric field intensity due to uniformly charged non conducting sphere. ठीक है, तो आप टॉपिक डाल दीजिए समरूप आवेशित, यूनिफॉर्मली चार्ज्ड है, यानी कि प्रत्येक दिशा में आप प्रत्येक किसी भी तरफ जाइए हर जगह क्या होगा, सेम चार्ज होगा। ठीक है, ये देखिए आवेशित अचालक, अचालक गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या निकाल रहे हैं, एक अचालक यानी नॉन कंडक्टिंग आपका स्पेयर है उसकी वजह से आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकालना सीख रहे हो। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता, ठीक है, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी इसके बारे में हम पढ़ रहे हैं, किसकी वजह से, तो नॉन कंडक्टिंग एक स्पेयर है उसकी वजह से। ठीक है, अब नॉन कंडक्टिंग एक स्पेयर है तो उसकी वजह से अगर हम इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करें तो यहाँ जिस प्रकार से हमने पीछे पढ़ा था गोलीय कोश के लिए कि बिंदु जो है अंदर हो सकता है, ऊपर हो सकता है और बाहर हो सकता है, वैसे ही नॉन कंडक्टिंग एक स्पेयर बनाइए पहले तो आप, तो ये हमने एक स्पेयर बना दिया। अब इस स्पेयर के लिए आपको रेडियस दे दी गई है, सपोज करिए आर, तो यहाँ अब इसके लिए भी जो है बिंदु की पोजीशन तीन हो सकती है। देखिए या तो बिंदु यहाँ होगा, या बिंदु जो है इसके ऊपर होगा, या बिंदु जो है इसके अंदर होगा। समझ में आ गई बात। और जो भी ये है, ये देखिए मान लीजिए ये आर दूरी है, ये जो है आप आर इसको भी मान लीजिए, और यहाँ से यहाँ तक के लिए भी आप जो है इसको आर ही मानिए। दूरी सेम नहीं है, कहने का मतलब आर इसलिए ये केवल आर जो है क्या रिप्रेजेंट करेगा कि जो बिंदु आप ले रहे हो, जहां पर आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हो, उस बिंदु के ऊपर उस बिंदु की जो दूरी है केंद्र से वो कितनी है, और उसको हम आर से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो यहाँ भी आपके तीन केस है। पहला केस क्या होगा दोस्तों, ई ए, यानी बिंदु जब अंदर होगा, ठीक है। तो अगर आपका बिंदु जो है अंदर आ जाए तो इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, तो जैसे ही बिंदु आपके अंदर आ गया, क्या हो गया दोस्तों, बिंदु जो है वो अंदर की ओर आ गया है। अब बिंदु जैसे ही अंदर आया, केस क्या बन गया, R is less than capital R. Capital R क्या है, इसकी त्रिज्या है, और स्मॉल आर क्या है, उस बिंदु की दूरी है। तो तब इलेक्ट्रिक फील्ड आपका कितना होगा, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो आपका होता है दोस्तों वो होता है रो अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट. कितना होता है, three upon sorry rho upon three epsilon naught R, ठीक है। अब किसी के दिमाग में आ रहा होगा कि ये रो क्या है, तो रो जो है दोस्तों वो मैं यहां लिख देता हूं आपके, ये कहां पर, यहां। तो रो बराबर जो होता है दोस्तों आपके, रो क्या है, तो रो जो है आपका हम ये कह सकते हैं आयतन आवेश घनत्व, यानी वॉल्यूम चार्ज डेंसिटी। जब स्फीयर है यानी गोला है तो गोले का तो क्या होगा दोस्तों, क्षेत्रफल तो हम निकालेंगे नहीं, हम इसके आयतन के बारे में बात करेंगे, क्योंकि इसके ये गोला जो है एक पर्टिकुलर आयतन के अंदर फैला हुआ होगा, उस गोले का कुछ आयतन होगा, इस वजह से, ठीक है। तो देखिए रो इज इक्वल टू लेंगे हम क्या, टोटल चार्ज और बट्टे में उसका वॉल्यूम। तो इसकी जो वैल्यू आती है वो आ जाती है Q अपॉन we. अब V जो है वो क्या है, इस गोले का वॉल्यूम है। गोले का वॉल्यूम कितना होता है, four by three pi radius यानी आर क्यूब, ठीक है। बस ये वैल्यू जो है आप इस रो की जगह रखे हुए हैं और कुछ भी नहीं है। समझ में आ गई बात। तो ये तो थी कब दोस्तों, जब आपका बिंदु कहाँ हो, अंदर की ओर हो। लेकिन ये बिंदु जो है क्या कर जाए, थोड़ा सा होशियार बन जाए और पूरा का पूरा केंद्र के ऊपर ही आ जाए। ये ज़्यादा ही होशियार है और इसने क्या करा, अपना दिमाग लगाकर सीधा केंद्र के ऊपर पहुंच गया, यानी ओ बिंदु पर ही आ गया। तो ये जो आर है ये कितनी हो जाएगी ओ बिंदु के लिए, जीरो। और यहाँ जैसे ही जीरो होगा तो इलेक्ट्रिक फील्ड एट ओरिजिन क्या होता है, जीरो होता है। यानी गोले के केंद्र पर अगर विद्युत क्षेत्र पूछा जाएगा तो वो कितना होगा, शून्य होगा, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं दोस्तों, अगर आपका जो है बिंदु कौन सा हो, ई बी, यानी उसके ऊपर आ जाए, सरफेस के ऊपर, यानी हम ये कह सकते हैं R is equal to R condition बन जाए, ठीक है। तो R is equal to R condition अगर बन जाए तब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, तो तब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड होगा रो आर का मल्टीप्लाई अपॉन में थ्री एप्सिलॉन नॉट, और आपका क्या आ जाएगा दोस्तों, और कुछ भी नहीं आएगा। <laughs> ठीक है, तो क्या आएगा, अगर आपका जो है सरफेस के ऊपर ही आ जाएगा तो बन जाएगा formula rho R upon three epsilon naught. ठीक है, चलिए, और अगर वो बिंदु जो है आपका बाहर है यानी ई सी, क्या ई सी, ई सी का मतलब है आप ये कह सकते हो कि जो स्मॉल आर है यानी जो केंद्र से दूरी है वो ज़्यादा हो जाएगी रेडियस से, उस गोले की त्रिज्या से ज़्यादा हो जाएगी उस केंद्र से उस बिंदु की दूरी। तो तब आपका जो है इलेक्ट्रिक फील्ड आपसे अगर पूछा जाएगा तो क्या होगा, तो जब आपका वो बाहर की ओर है दोस्तों तब आपके इलेक्ट्रिक फील्ड क्या होगा, तो तब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड आप लिखेंगे होगा rho upon three epsilon naught तो आएगा ही आएगा, मल्टीप्लाई में आ जाएगा रेडियस का क्यूब, क्या आएगा रेडियस का क्यूब, और जो दूरी है उसका स्क्वायर यानी कैपिटल आर का क्यूब अपॉन में स्मॉल आर का स्क्वायर। समझ में आ गई बात? तो ये तीनों के तीनों फॉर्मूलाज आप लोगों को याद रखने हैं। ठीक है, समझ में आ गई बात? तो देखिए सबसे पहले अगर बिंदु जो है वो अंदर की ओर है, केंद्र पर नहीं अंदर की ओर है, तब आपका जो है इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, तब आपका इलेक्ट्रिक फील्ड होगा rho small R upon three epsilon naught. अगर वो बिंदु जो है केंद्र के ऊपर ही आ जाएगा तो उसका इलेक्ट्रिक फील्ड हो जाएगा शून्य, और अगर वो जो है आपका उस गोले के सरफेस के ऊपर ही आ जाएगा तो हो जाएगा rho R upon three epsilon naught. और अगर वो बिंदु जो है वो उस गोले की सरफेस के अंदर ऊपर भी नहीं है और अंदर भी नहीं है, सीधा बाहर निकल चुका है, तो आपका फॉर्मूला हो जाएगा rho upon three epsilon naught R cube यानी रेडियस का क्यूब अपॉन में उसकी दूरी कितनी है उसका स्क्वायर। ठीक है, चलिए अब दोस्तों मैं आपको एक पॉइंट और यहाँ लिखवा रहा हूँ ब्रैकेट में, जो ये बिंदु जब है इस सरफेस के ऊपर ही आ जाता है तब आपका विद्युत क्षेत्र जो है वो तीव्रता अपनी अधिकतम दिखाता है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि आपका कोई एक आवेशित अचालक नॉन कंडक्टिंग स्फीयर है, उसका मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड कब होता है, तो उसका मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड अधिकतम विद्युत क्षेत्र कब होगा, जब वो बिंदु जो है या वो जो आवेश है वो उसकी सरफेस के ऊपर, उसके पृष्ठ के ऊपर रखा हुआ होगा तब। ठीक है, बाकी देखिए जब आपका अंदर है तो डायरेक्ट इलेक्ट्रिक फील्ड किसके ऊपर डिपेंड करेगा, उसके आर के ऊपर डिपेंड करेगा, यानी डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आर. ठीक है, फिर ई बी यानी उसके सरफेस के ऊपर आ जाएगा तो एक कांस्टेंट हो जाएगा, क्योंकि रो कांस्टेंट है, आर रेडियस जो है वो कांस्टेंट रहेगी, थ्री है कांस्टेंट है, एप्सिलॉन नॉट कांस्टेंट है, यानी ये कांस्टेंट वैल्यू हो जाएगी। और ई सी यानी जब वो बाहर चला जाएगा तो वो वापस से उस बिंदु की दूरी के ऊपर डिपेंड करने लग जाएगा। तो हम इन तीनों के तीनों को मिला करके एक वापस से आपके सामने मैं ग्राफ पेश कर रहा हूं, ठीक है। तो आप लिखेंगे ग्राफ। अब ग्राफ जो बनेगा वो कैसा बनेगा वो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए तो अब आप जो है इसका ग्राफ बनाएंगे और वो ग्राफ बनेगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है। चलिए ये हो गया स्मॉल are जो कि दूरी को रिप्रेजेंट करेगा और ये हो गया आपका इलेक्ट्रिक फील्ड, ठीक है। चलिए और ये हम बिंदु मान लेते हैं जो डैश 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 से बना रहा हूँ, ये वो बिंदु है जहाँ आपके रेडियस और उस बिंदु की दूरी जो है इक्वल है, यानी उसकी सरफेस के ऊपर ही आ जाता है। अगर यहाँ सरफेस के ऊपर आया तो इससे पीछे का जो केस होगा वहाँ ऑब्वियस सी बात है कौन बढ़ा रहा होगा, रेडियस बढ़ी रही होगी, और यहाँ आते ही जो बिंदु की दूरी है वो ज़्यादा हो जाएगी त्रिज्या से, ठीक है। चलिए देखिए दोस्तों अब क्या होगा, ये जो है आपको पता है दोस्तों, मैंने पीछे बता दिया कि जब आपका ई जो है, सॉरी इलेक्ट्रिक फील्ड जो आप निकाल रहे हैं वो बिंदु अगर अंदर है तो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है आर के, और आर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है तो सीधी क्या बात होगी, एक ऐसा स्ट्रेट लाइन बन जाएगी। समझ में आ गई बात। फिर ये जो है कांस्टेंट हो जाएगा और उसके बाद में वापस से आर स्क्वायर के इनवर्स प्रोपोर्शनल होने की वजह से ये अपनी वैल्यू को डिक्रीज करता जाएगा, तो ग्राफ ऐसा बनेगा। समझ में आ गई बात, ठीक है, ये क्लियर है। चलिए तो अब यहाँ हम ये कह सकते हैं, क्या कहेंगे कि ई ए जो होता है या इनसाइड जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है किसके, आर के, और यहाँ जो है वो क्या हो जाता है, कांस्टेंट। और फिर जैसे ही हम ई सी बिंदु के ऊपर पहुंचते हैं तो वापस से ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाता है दूरी के और स्क्वायर के साथ में। समझ में आ गई बात। तो अगर आपसे जो है इसके अंदर देखो क्या क्वेश्चन पूछा जा सकता है, क्वेश्चन इस प्रकार से दे दिया जाएगा, समरूप आवेशित अचालक गोले के कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता उसके केंद्र पर कितनी होती है। सीधी सी बात है, उसके केंद्र पर शून्य। अगर आपसे पूछ ले कि बताइए एक अचालक यानी नॉन कंडक्टिंग गोला है तो उसकी वजह से अधिक आपको जो है डायग्राम बना करके, ये जैसे मैंने बनाया है ऐसा डायग्राम आपको बना करके दे दिया जाए और आपसे ए बी सी में से तीनों में से पूछ लिया जाए कि कहाँ अधिकतम विद्युत क्षेत्र होगा, तो अधिकतम क्षेत्र विद्युत क्षेत्र होगा बी बिंदु के ऊपर, ठीक है। ऐसे ही क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। या फिर क्या किया जाएगा, देखिए क्या कर दिया जाएगा मैं आपको जो है यहाँ बता देता हूँ। देखिए एक और क्वेश्चन इंपॉर्टेंट आपके सामने बना करके, ये देखिए आपके सामने ही क्वेश्चन बना रहा हूँ, कोई मैंने ऐसे नहीं है कि ये कोई क्वेश्चन जो है पहले से कहीं बनाए हुए है, नहीं, आपके सामने ही बना रहा हूँ, देख लो। जस्ट कलर चेंज करता हूँ मैं, ये लीजिए, ये हमने एक गोला ले लिया है, ठीक है। अब इसके अंदर ये क्या है, इसका सेंटर है, तो इसको मान ले दो ओ, ठीक है। अब ये कैसा है, तो ये है आपका अचालक। पहली तो क्या है, ये अचालक गोला है, ठीक है। ये इसने बोल दिया है कि ये नॉन कंडक्टिंग है। इसके अंदर तीन बिंदु है, कहाँ कहाँ पर, एक बिंदु है ये, ये रहा, ठीक, ये ए है, एक है आपका ये इधर बी बिंदु, और एक आप जो है इधर ले लीजिए सी बिंदु, और एक आपका जो है इधर आ गया डी बिंदु। क्या आ गया, ए बी सी डी, तीनों के सॉरी चारों के चारों बिंदु आ गए। आपसे पूछ लिया ये अचालक गोला है, अब इसके अंदर पूछ लिया बताए निम्न में से, निम्न में से न्यूनतम विद्युत क्षेत्र, न्यूनतम विद्युत क्षेत्र किस बिंदु पर होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया कि अचालक ये गोला है, बताएं निम्न में से न्यूनतम विद्युत क्षेत्र किस बिंदु पर होगा, और ऑप्शन दे दिया आपको, ऑप्शन ए जो है वो ए, ऑप्शन बी जो है वो है आपका सी, ऑप्शन सी जो है वो आपका है, इधर कर लीजिए, इधर रखिए एक मिनट, हाँ, ऑप्शन ए जो है वो आपका है ऑप्शन डी, सी जो है वो है बी, और ऑप्शन डी जो है वो है आपका डी बिंदु, ए बिंदु के ऊपर। तो बताइए इसका क्या आंसर होगा। ऑब्वियस सी बात है दोस्तों कि आपको पता है जब सरफेस के ऊपर ही आ गया तो अधिकतम होगा, यानी ई डी जो होगा वो तो हो गया है क्या, मैक्सिमम, यानी डी बिंदु के ऊपर तो कभी हो ही नहीं सकता है, तो ए ऑप्शन हो गया कट, ठीक है। तो अब ये तीन में से हम किस में होगा ज़्यादा, तो ऑब्वियस सी बात है कि आप बताइए जब इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर अगर कोई बिंदु है तो उनके लिए क्या था, तो उनके लिए फॉर्मूला क्या था वो लिखो। तो उनके लिए फॉर्मूला होता है electric field equal to rho upon में three epsilon naught into R, ये होता है। इसका मतलब ये देखो, ये तो जो है कांस्टेंट रहेगा, ये कांस्टेंट है या नहीं है? ये तो कांस्टेंट है। क्यों कांस्टेंट है? एप्सिलॉन नॉट कांस्टेंट है, थ्री कांस्टेंट है। रो जो है वो क्या होता है? Q upon four pi by three pi r cube, ठीक है। तो फोर जो है वो क्या है? Constant, three constant, pi constant, r जो है वो इसकी रेडियस होती है वो कांस्टेंट रहेगी, तो ये भी कांस्टेंट है। बचा क्या ये आर। अब ये बताओ सबसे ज़्यादा दूर कौन है? तो सी, फिर कौन है? बी, फिर कौन है? ए, और आपका सबसे वैसे ज़्यादा कौन था? डी। तो सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड जो है वो होगा डी बिंदु के ऊपर ही, तो इनका जो इलेक्ट्रिक फील्ड का ऑर्डर बनेगा वो भी यही बनेगा, ठीक, ई बी ई ए। तो बताओ ऑप्शन कौन सा सही है? तो ऑप्शन सही हो जाएगा ए बिंदु वाला, यानी ऑप्शन डी जो है वो राइट आंसर है। अब ये जो है देखो इतना तो मैंने तो आपको समझाने के लिए करा है, लेकिन आपको कॉमन सेंस होना चाहिए कि कोई भी अचालक गोला है उसके अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होगा वो इलेक्ट्रिक फील्ड केवल और केवल किसके ऊपर डिपेंड करता है? तो अगर अंदर है बिंदु तो उसका जो है दूरी केंद्र से कितनी है उस बिंदु के ऊपर ही वो डिपेंड करेगा, ठीक है। केंद्र से दूरी देखते जाओ, ऑर्डर निकालते जाओ। केंद्र से दूरी सबसे ज़्यादा किसकी थी? अरे भाई केंद्र से दूरी सबसे ज़्यादा किसकी थी? सबसे ज़्यादा दूरी थी डी की, और इसका मतलब क्या हुआ कि सबसे ज़्यादा इलेक्ट्रिक फील्ड होगा डी बिंदु का। सबसे कम दूरी किसकी थी? ए की। तो बस सीधी सी बात है, आंसर हो जाएगा ए बिंदु। अगर वो आपसे जो है ऐसा बीच में से कोई पूछ ले कि भाई बताइए, ना तो सबसे अधिकतम वाले की बात करनी है ना ही आपको सबसे न्यूनतम वाले की, आप सेकंड मतलब कि ए से ज़्यादा किसका होगा इलेक्ट्रिक फील्ड, तो ए से ज़्यादा होगा आपका बी का, सी का और डी का। इस टाइप के जो यूनिक क्वेश्चन बनाए जाते हैं वो ऐसे ही कॉन्सेप्ट से बनाए जाते हैं, जहां फॉर्मूले से कुछ नहीं पूछा। देखो मैंने फॉर्मूले से आपको कुछ भी पूछा क्या? नहीं। फॉर्मूला यूज करना पड़ा, हाँ, लेकिन मैंने फॉर्मूला पूछा क्या? नहीं। क्वेश्चन में फॉर्मूले का आप जो है इंपॉर्टेंस अपने दिमाग से कर सकते हैं, अगर आपको नहीं आता है तो आप कुछ भी नहीं कर पाएंगे, इसमें कोई न्यूमेरिकल आंसर नहीं निकलने वाला था, ठीक है। चलिए तो अब बढ़ते हैं हम दोस्तों आगे की ओर। तो आगे की ओर जो है दोस्तों मैं आपको लिखवाने जा रहा हूं वो किसके बारे में, वो भी इसी का एक इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। अगर आपको जो है किसकी वजह से पूछे, एक इलेक्ट्रिक फील्ड पूछ लिया जाए due to an any uniformly charge ring, यानी कि कोई आपके पास में आवेशित वलय है, क्या है? आवेशित वलय है, उसकी वजह से, ठीक है। तो आवेशित वलय की वजह से कितना इलेक्ट्रिक फील्ड होगा किसी बिंदु पर, वो आपसे पूछा जाए तो आप कैसे निकालोगे। चलिए तो आप सबसे पहले तो लिख लीजिए, क्या लिखेंगे दोस्तों, समरूप समरूप आवेशित आवेशित वलय के कारण विद्युत क्षेत्र, यानी कि हम क्या निकालना सीखने वाले हैं, तो electric field due to any uniformly charge ringed at any point on the axis. कहने का मतलब है, देखिए ये जो है हम एक रिंग बनाने जा रहे हैं। सपोज करिए इस टाइप की कोई रिंग होगी आपके पास में, ठीक है। उस रिंग का जो एक्सिस होगा, यानी ये जो घूमेगी अगर किसी एक्सिस के अराउंड, तो वो एक्सिस क्या होगा, वो एक्सिस होगा ये, ठीक है। तो इस एक्स अक्ष, जो इसका एक्सिस है, एक्स अक्ष हम मान रहे हैं, इसको वाई नाम दीजिए, जेड नाम दीजिए, कुछ भी। तो इसकी वजह से, इस वलय की वजह से इस बिंदु मान लीजिए यहाँ आपका है ए, तो इलेक्ट्रिक फील्ड इस ए बिंदु के ऊपर कितना होगा, तो आपका इसका जो आंसर है वो डिपेंड करता है कि इसके केंद्र से इस बिंदु की दूरी कितनी है। तो इसकी दूरी आप मान लीजिए कितनी है दोस्तों, जैसा कि हम पीछे मानते हुए आ रहे हैं आर, और इस वलय की जो त्रिज्या यानी कि रेडियस है वो कितनी है, तो वो है आपके ए, ठीक है। कैपिटल आर और स्मॉल are में बार बार कंफ्यूज होते हैं, इसलिए मैंने इसकी रेडियस मान ली ए, ठीक है। चलिए, तो इलेक्ट्रिक फील्ड जो है इस बिंदु ए के ऊपर कितना होगा, तो वो होगा आपका one upon four pi epsilon naught, जिसे आप के से के क्या one upon four pi epsilon naught को क्या कहते हैं, के कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गया, और आपका हो जाएगा आर, फिर इस चार्ज, इस रिंग का जो चार्ज है क्यू अपॉन में, ये फॉर्मूला थोड़ा यूनिक है, ए स्क्वायर यानी जो इसकी रेडियस है उसका स्क्वायर प्लस इसकी इससे दूरी कितनी है तो आर, तो इस आर का स्क्वायर और इसकी पावर हो जाएगी थ्री बाय टू। समझ में आ गई बात। तो आवेशित वलय है कोई, उसकी वजह से उसके एक्सिस के ऊपर जो बिंदु स्थित है उस बिंदु पर विद्युत क्षेत्र कितना डेवलप्ड होगा वो हम निकालना सीख रहे हैं। तो वो कितना आता है, ए बिंदु के ऊपर one upon four pi epsilon naught into R Q upon में A square plus R square की पावर थ्री बाय टू। अगर आपसे पूछ ले कि इस रिंग की वजह से मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड, क्या पूछ ले, the Maximum value of electric field, electric field. तो अगर आपसे पूछ ले कि इस वलय के कारण मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होगा, तो इसकी वजह से जो मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड पॉसिबल है वो हो सकता है आपका कितना, one upon four pi epsilon naught into two Q upon two sorry three under root three R की पावर टू। ये जो है मैक्सिमम इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू है। अब ये कैसे आएगी दोस्तों, तो ये जो है आपको मुझे बताना है कि इस वलय से जो बिंदु है जहां आप इलेक्ट्रिक फील्ड निकाल रहे हैं उस बिंदु की कितनी दूरी होनी चाहिए कि आपको इस इलेक्ट्रिक फील्ड की मैक्सिमम वैल्यू निकले। यानी कि आपको मुझे बताना है आर बराबर क्या हो कि जो है आपको इलेक्ट्रिक फील्ड क्या मिल जाए, मैक्सिमम मिल जाए, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड ये मिले तो आर की वैल्यू क्या होनी चाहिए। समझ में आ गई बात? तो ये चीज़ जो है मुझे आप कमेंट करके बताएंगे। और इसी के साथ में दोस्तों आप खुश हो जाइए, क्योंकि आपको जो है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के अंदर जो आज तक अभी आपके दो पेपर हो चुके हैं प्रीवियस ईयर में 16 और 18 में, तो उसके अंदर देखें, आपके सिलेबस में देखें, या फिर जो है अगर आपके इन सिलेबस के अंदर अकॉर्डिंग हम जो है आईआईटीज़ वगैरह के पेपर उठाकर भी देखें तो जो क्वेश्चन पूछे गए थे वो इसी पोर्शन से पूछे गए थे, जो मैंने आप लोगों को दोस्तों टोटल जो है 11 वीडियोज़ के अंदर कंप्लीट करवा दिया है। ठीक है, तो अब इसकी जो है आपको क्या करनी है, क्वेश्चन प्रैक्टिस करनी है। अगर आप लोग चाहते हैं कि क्वेश्चन प्रैक्टिस जो है हम आपको और वीडियोस के माध्यम से भी करवाएं, यानी यूट्यूब पर अपलोड करके, जैसा कि हमने modal paper 3 अपलोड करे हैं, तो आप लोग जो कमेंट करेंगे आपका फीडबैक जैसा होगा उसी के अकॉर्डिंग जो है मैं आप लोगों के लिए वो क्लासेस भी वापस से अपलोड करना स्टार्ट कर दूंगा। ठीक है दोस्तों, तो जय हिंद जय भारत। अपना प्यार इसी तरह बनाए रखिए और नेक्स्ट टॉपिक मुझे कौन सा स्टार्ट करना चाहिए वो आप जो है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, ताकि मैं जो है आप लोगों को पहले आपके जो भी टफ टॉपिक लग रहे हैं उनको पूरा कर दूं, अन्यथा मैं अपने हिसाब से तो करवा ही रहा हूं। ठीक है, चलिए दोस्तों, बाय बाय।